मैं एसे से बोल रही हूँ आका वीजा आ गया है वीजा पोल डाउं क्यों में काका तू कोई वीजा अफलाई कीता है जी मैं एसे फीजा आपने आभी चलना से यह तो सारे पिंड़नों दसना चाही दा है पिंड़नों नहीं पुरे पंजाब दसना चाही दा है पाद ये फेर रहा उन्हें फोन चको अपॉइंट्मेंट बुक करो ते एसे ग्नूबल दे कैनडा सेमिनार दा हिस्सा बनो सची काल जी मैं जोती हाजरा लेके थड़ा अपना शोद देश पर देश जेड़े वच्चे देश तो भी देश जाना चौन देने असी उन्हाले हाजर होने आपने स्टडी वीजा एक्सपर्ट देना ते आज जसी गाल करांगे कैनडा, अस्ट्रेलिया, न्यूजीलेंड, यूके, यूसे ते यॉरप दे बारे ते साथ देनाल हन वेस्टन ओवर्सीज तो परदीप वल्यान जी सच्छी काल सर् इस देनाल नाल एक होर अनॉंस्मेंट जेडिके एजुकेशन एक्सपो लेके आरे ने वेस्टन ओवर्सीज इस विच हर तना दी फायल चाहे तुसी सिंगल हो, स्पाउस हो जा रफ्यूस्ट हो, हर तना दी फायल तुसी डिसकर कर सकते हो, साथे स्टडी वीजा एक्सपर् करके, सर मैं होन एक पुछना चाहुदी है कि जेड़े स्टूडन जेड़ा सेमिनार तुसी लेके आरे हो, इनान या डेज साथे स्टूडन से नाल तोड यह डिसकर करें, लिए वेस्ट नोर से एक्सपो जिसमें कैनिड़ा, उस्ट्रेलिया, निसलेंड, युके, युसे, हर एक कंटीज का on sport admission, on sport assessment आप करा सकते हैं, साथ-साथ में जो बच्चे, IRC या PT करना चाते हैं, उनके लिए भी good news है, कि वहाँ इस fair में, IDP, British Council, Pearson certified trainer होंगे, जो आपको 9 band perfect operation की tips and strategy देंगे, तो आप please कागज पहन लेके लिख सकते हैं, कि हम किस किस सहर में आ रहे हैं, और क कैथल आ रहे हैं, 14 को जो सोनीपत में है, वो सागर रेस्टोरेंट सुबाश्चोक पे, और सेम डे जो कैथल है, होटल गॉल्डिन, 15 तारिक को हिसार और शिर्षा, हिसार में डबल स्पून रेस्टोरेंट है, और शिर्षा में होटल गलैक्सी है, 17 तारिक से हम आ रहे हैं पंजाब में, 17 तारिक को हम रिच्छर आ रहे हैं होटल एच के कलार्किन, 18 तारिक को जलंदर दा माया होटल, 19 तारिक को लुद्याना ए होटल जो कि फ्रोज गांधी मार्किट में पड़ते हैं, 20 तारिक को बटिंडा होटल करिष्णा कॉंटिनेंटल, 21 तारिक को मोगा ए 22 सी चंडिगर में है, 26 तारिक को हमारे जी डेली, दा रोयल प्लाजा जो की कनाट पेस में पड़ता है, 28 तारिक को देरादून होटल सैपरोन लिफ में आ रहे हैं, 1 जुलाई को जम्मू होटल विवेक, 6 जुलाई को श्री गंगानगर होटल प्राइम प्रेजिदेंसी, 13 13 जुलाई को हमारे जी, रुद्धरपूर खोटल, रुद्रा कॉंटिनेंटल, तो ये जी फेर है, सुबह 11 बजे से लेके, शाम के 5 बजे तक वहाँ पे होंगे, आपको करेड़ा जाना है, उस्टिले जाना है, न्यूजलेंड, यूके, यूएसे, यूरोप या इल्स होंगा, मेरी टीम होगी, प्लेस में डिफ्रेंट डिफ्रेंट यूनिवर्स्टी जैन कोलेज के डेलिगेट्स होंगे, यहां पर आपको 50% अप्लिकेशन फीस एंड सर्वीस चार्ज में वे ओफ मिलेगा, तो जो कमिंग इंटेक है, सेप्टमर इंटेक हम या कैनेड़ा मे जो बच्चे न्यूजलेंड जाना चाहते हैं, तो अगेन जुलाई, इसके लावा हर एक प्राइवेट कोलेज में, मतलब हर दो महिने में इंटेक होता है, तो बच्चों को वहाँ पे अडिमेशन दिया जा सकता है, जो बच्चे यूरोप जाना चाहते हैं, या यूके जा आपके मेजर सब्जेक्स में कितनी परसंटेज है, आइस में स्कोर कितना है, साथ-साथ में ये इनफोर्मिसन जरूर लेकर आइए कि पापा मम्मी क्या करते हैं, और कौन स्पोंसर कर सकता, दादादी, ना, ना, नी, भाई, बैन, उनके प्रोफेस्टन्स क्या है, उनके प सेमिनार लगाए ने, उनके इस तरह दर रिस्पोंस रहा है, देखिए, अभी हमने 10 जून से स्टार्ट किया है, जिसमें हमने अमबाला, गयरा तारिको कुरुक्षेतर और बार तारिको करनाल किया है, हर फेर में 500 प्लस बच्चा है, और हमने बच्चों को 70, 80, 80, 90 ऐसे हर हर फेर में से हमने बच्चों को ऑन स्पोर्ट असेस्मेंट या स्कोलर्शिप दिलाई है, एडिमिशन दिलाया है, बहुत बढ़िया रिस्पोंस है बच्चों का क्योंकि अभी रिसेंटली बच्चे पास आउट हुए हैं, विदेश वो जाना चाहते हैं, चंगे कंसल्डे हों कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, एंड कमिंग जो हम यम्रानगर, फत्याबाद, सोनिरपद, कैथल, हिसार, सिरसा, अमरिसर, जलंदर, लुद्याना, बटिंडा, मोगा, परनाला, पटियाला, चंडिगर, डैली, देरादून, जम्मू, श्री गंगानगर, रिस्पॉंस बहुत अच्छा है, जो बच्चों की प्रोफाइल आरे हैं, मैं यहां पर डिस्कस करना चाहूँगा, बहुत से बच्चे बटके हुए हैं, अच्छी अच्छी प्रोफाइल, 80-80%, 6.5 बेंड के बच्चे रिफूजल हैं, किस कान से, कि उनके, कहना में, कोई अच्छे कोर्स में उनका एडमिसन नहीं दिया, तो यह सारे रिजन से, जो बच्चों के रिफूजल हैं, काफी बच्चे ऐसे भी बैठे हैं, जो चार-चार महिने से अपने ओफर लेटर के लिए बटक रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे भी मिले हैं, जो एजेंट उसके अकाउंड में डाल चुके हैं, मैं समझ नहीं पाता कि ऐसा स्टूडेंट्स क्यों करते हैं, कि एडवांस 15-15 लाग रपी हैं, कौन चों दे सकता है किसी एजेंट्स को, और एजेंट्स तो पैसे दे दिया तो उसना आगए यूश्टी को बेजे नहीं हैं, तो बच् कि एसी रपीज आगए हैं, क्लिक में चुकि एजेंट्स, पहुत भूली टुदेंट्स देयां के और वो हैं अगए तो पी जान चौन, पर रबहना क्यूत्स को शंचाएं, रपसे सटोड़लेंट्स के आट रपमिता हैं, कि एसे स bulk की बिलाइजे नहीं हैं, अगने घाज तो मेरी रिक्वेस्ट है ऐसे एजेंट से एस स्टूडेंट जरूर बचे जो एडवांस बांगता है और एडवांस कोई 10-20-50 जारपी का मेंटरी का अग होता है अदुश्या पचाहर का भी कोई मतलब नहीं होता है कोई 10-50 जारपी की बात होते हैं लेकिन जब आप पैसे 15- पंजा लाग रपी आप किसी कंसल्टेंट के अकाउन में डाल देते हैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम है अगेन रिक्वेस्ट है एजेंट को बोलो जो आपसे एडवांस इस तरकी से कैस मांगता है तो उसको बोलो कि भी में जो ऑफ़ लेटर दिखा और ऑफ़ लेटर में क आपके लिए बहुत प्रॉबलम है इसमें 99.99% फ्रोड होगा और क्योंकि एजेंट क्यों लेगा कैस इतने पैसे वह कैस ले रहा है इत मिनको उसने कुछ गडबर है में उसने अपनी पत्ती रखी हुई है पंच-चेर लाग रुपे की इतने पैसे थोड़ी होते हैं तो य और स्पोर्ट असेश्मेंट करा सकते हैं और राइट इनफोर्मेशन आप यहां से लेके जाएए क्या ठीक है क्या गल्थ है यह आपको यहां पर बताया जाएगा आगेर मैं बताना चाहूँगा कि लुठ्याना एहा खोटल फिरोजसगान धी मार्केट में भी इस तारी को ठस्दे है जी हम बटिंडा मैं है होटल किस्चना कॉंटिनेंटल इकीस तारीक को फ्राइडे को हम दो सेहर में आ रहें मोग एंड बरनाला मोग ने होटल दिंग्रा और सेम डे फ्राइडे इकीस त होटल मिडवे डिलाइट ट्रीट 22 जून दिन सनिवार पटियाला होटल महन कॉंटिनेंटल 24 तारिक को दिन मंडे है जी होटल अरोमा सेक्टर 22 सी चंडीगर्ड में है तो 26 तारिक को हमारे जी डैली दा रोयल प्लाजा जो की कनाट प्लेस में पड़ता है ठाइस तारिक को फ्राइडे देरादून होटल सैफ्रोन लीफ एक जुलाई मंडे के दिन जम्मू होटल विर्क 6 जुलाई सैटरडे स्रिगंगानगर होटल प्राइम प्रेजिदेंसी 13 तारिक 13 जुलाई दिन सैटरडे रुदरपर होटल रुदरा कॉंटिनेंटल आपको कोई भी समस्या है आपने अपरोड जाना है आपका ओफरलेटर नहीं आ रहा है आपका विजा रिजेक्ट हो गया है आप फ्रेश टूडेंट्स है विदेश जाने का सोच रहे हैं या आयल्स पीटी सेल्पीप करना चाहते हैं सारी कोईशन्स के अंसर हम आपके सहर में आपके घर के नजदिक आ रहे हैं सुबह 11 बजे से लेके साम के पांच विद तक हम अवेलेबल होंगे जिसमें आपको ओन स्पोर्ट एडिमिशन मिलेगा फिप्टी परसेंट आपको सर्वीश चार्ज एंड अप्लिकेशन फीज म अगर आपको जो पर इस आए पेएक मदलानों आपका में पारी किसने को स्पोर्टिव को कुछी होता है हम इस में कKरता है इस अ किछ म करत भी के कितना sincere है यह depend करता है कि वह consultant वह loophole को देखते हुए किस तरीके से हर फाइल में कुछ ने कुछ positive होता है वो positive points को देखते हुए कैसे फाइल त्यार करता है और visa लग सकता है तो मैं आपसे request करूँगा अगर आपका refusal है आपकी profile जो भी है एक बार in fair में discuss करिए और visa embassy देने के लिए बैठी है वो जो high commissions यहां Delhi में है या फिर Bombay में है या फिर कहीं पर किसी भी पार्ट में इंडिया के तो वो visa देने के लिए दिखाई नहीं हाई कि हाँ नहीं पर नेगटिव थे पोशितिव अच्पक्स है और यह बच्ट फूडद जो है विजय का हगदार है तो हर एक प्रोफाइल में कुछ पोशितिव है तो हरे अप्टोफेर कूसने कुछ पोशितिव है इस अब्सेट फेर सेट एंद चाय पी 2019 पास आउट है, क्यों उनके गैप पड़े है, ठीक है वो अभी 2019 पास आउट है, उनकी परसंडेज अच्छी है, वो आइल्स कर रहे हैं, आइल्समन को कितना स्कोर चीए, साथ-साथ मुन कैनल जाना है, या उस्टेलिया जाना है, या यूरोप जाना है, यूक्य जाना है, य इस भी कंट्री में जाना है, कौन सी उनकी हो, कौन सा कोर्स हो, फी स्टक्चर क्या हो सकती है, उसको कितने पैसे की जूरुत पड़ेगी, मम्मी बापा की आईटियर कितनी हो चीए, कोई और स्पोंसर कर रहा है, उसकी आईटियर कितनी होनी चीए, तो ये सारी की सारी तरीके से रिटन में दी जाएंगे, कि आप किस कंट्री में, किस कोलेज के लिए, किस कोर्स के लिए एलिजिबल है, और आपका एक्चॉल खर्चा क्या एगा, जी, सर बच्चे जिदा होन चूनता लेंदे है कैसी कैनडा जाना है, बाट उना नो ये नही पता होनदा कि तो ये चीजें मैटर करती है, कि जो भी आपकी प्रोफाइल है, उसके हाथ पैर होने चाहिए, और रिलिवेंट कोर्स के लिए आपको जाना चाहिए, तो मैं आपको सजस्ट करूँगा इन फेर माईए, फिर भी मैं इस वीडियो के माददम से, इस चैनल के माददम से बता आप सकते हैं, फिर भी आपको इस फिल्ड चेंज करती हैं, तो संच में आपको सब्सक्राइब आपको जाएंगे, तो तो प्रोफल्ड है का हृए टूर्ज के पास कोई तो वीजा नहीं नहीं है, दूटियो भी मैं आणा जाना चाहिए, और भी ब Griffes हisन ही न चाहिए, फि या फिर वीजा ओफिसर का मूड डिपेंड करता है कि वह कैसा है तो मैं हमेशा सज़च करूँ गूरुआ रिलिवेंट कोर्स के लिए जाए और अच्छी चंगी उनस्टी चंगे कोलेज में जाए रिलिवेंट कोर्स के साथ साथ कुछ चीजी है कि आप फीज पे करें करती है और एक चंगी और एक बहुत मलब सोट में एक पेज दो पेज की आपकी स्टेटमेंट और परपस जिसमें कलियर मैंशन हो कि आप पर्टिकुलर इसको क्यों करने जा रहे हैं और इसका आउटकम क्या होगा यह चीजे वीजा ओफिसर देखता है वीजा देता है जी स जी दो तरह की है एक एक और कोलेज यह उनिए रिफिसन किया है यहाई कमीशन मनी गया तो कुछ ब्रॉलम भी रिफिजए रिफियूज ही नहीं है अगर वह फाइल आ एम्बैस ए और इसके बाद जी टी रिफिजल पर प्रॉंट्ग कर सकता है बद आप्लाई कर सकता है बर पर टाइम पर फाइल लगाना तो वो चीज़ अगर रखेंगे तो डेफिनिट्ली आपका वीजा लगेगा और कैनिडा में किसी बच्चे का चे एक बार रिफ्यूज है चे दस बार रिफ्यूज है हौप मत हारिये आपका वीजा आसकता कोई दिक्कत निया है जेहुन आपा गल कर दें यॉरप दी ज़िए ज़र अप्रेजन सेरियो किया है देखे अभी हमने पिछे जर्मान एजुकेशन एक्सपो किया था तो उसमें हमने मोर दें 25 उनिस्टी ज़ाई थी और वहां पे तकरिबन तकरिबन 4500-500 बच्चा वहां पे आया और तकरिबन त तो बच्चों का बहुत ज्यादा मालब रोजान यूरोप की तरफ जा रहा है क्योंकि फीज कम होती है स्टे बैक उप्शन से डूरिंग स्रडी वर्क राइट से इसके लाबा कहना मैं यूरोप में कंट्री और भी हैं जैसे लाट्विया है लुथिनिया है फ्रांस है जर् जर्ट में प्रोविजन है स्टूरेंट्स कि जो यूरोप में जाना जाना चाहते हैं गड़ असेटेबल है प्रोफाइल तब यूज सी लो है तब यूसेपटेबल है फंट कम जैए इसके लाबा क्या मैं आपके आपके लिए इसमाश्में स्कूर कम है तब बी कोई समश्य करो देखें कैनेडा ऊस्टिलिया निज्य लेंड युक्य यूसे यूरोप साउथ कोरिया किसी भी कंट्री में जाना है वैस्ट नोचे हर एक कंट्री में डील करता है सब कंट्री के डेलिगेट्स यहां पे होंगे मैं खुद होंगा मेरी टीम होगी इसके लिए इसके मैं खुद हूँ, आपको on-sport admission मिलेगा, on-sport आपका assessment किया जाएगा, 50% आपको application fees and service charge में way off मिलेगा, अब देखना जरूर होगा, कि बच्चा है कहां के लिए eligible, अगर बच्चा eligible Canada के लिए है यह नहीं, तो हम उसको बताएंगे, आप New Zealand जा सकते हो, या अश्टी ले जा सकते हो, या यूरोप में जा सकते हो, UK जा सकते हो, US जा सकते हो, मिला हर एक countries के वहां पे, डेलिगेट्स हैं, और एक educated or dedicated team बैठी है, तो बच्चों को assess करके वो बता पाएंगे कि आप पर्टिकोलर किस कंट्री के लिए, किस कोर्स के लिए, किस कोलेज के लिए अलिगेट्स के लिए, सर जमें होन सोशल मीडिया दे ओपर एक ख़वर बाच आरिया कि अस्ट्रेलिया बंद हो गया है, किये साथिया जा अपने रिजेक्शन नूश पाउंड दी लिजडी कंसल्टन्टेंट एदा बोल देया, मैडम सब से बढ़िया कोश्चन किया आपने, मैलब मेरे पास बच्ची आरहे हैं, मेरे फेस्बॉक पर बोल रहे हैं, जो ओफिस में आरहे हैं, बोल रहे हैं, और लोग बोलते हैं कि जिस बारे में शो पर आप बद बोलिये, देखे, कंट्री बंद नहीं हुआ है, मैं जब यह रिउमर चल रहा है जब मैं उस तिल्या में था, ठीक है, कंट्टिनूसली बच्चों के वीज़ा आ रहे हैं, हर हपते आठ दस बारा आठ दस बारा वीज़े आ रहे हैं, हर हपते, तो अगर रिफ्यूजल अगर मान लो बंद होता तो वो वीज़े कहां से आते हैं, बंद हुआ है उनके लिए जो फेक काम करते हैं, बंदो आंनके लिए जो दसवी पास को MBA बना के लिए बेजते हैं बंदो आए उनके लिए जो फेक डोकुमेंट लगाते हैं बंदो हुआ उनके लिए जो 50% वाले बच्चे हैं बंदो हुआ उनके लिए major subjects में number कम है बंद हुआ उसके लिए जो पांच बेंड साड़े पांच बेंड पर कंसल्टेंट स्टूडेंट को पागल बना रहे हैं दो दो डाई तीन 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 लागर पर अपनी जेब में डाल रहे हैं तो मिलब ऐसे बच्चे तो सुरू से वीजी नहीं आ रहे हैं मैं तो पहले से बोल रहा हूँ जीटी मैच होनी चीए जैन्वन टेंपरिरी इंटरेंट उसमें आपकी एजुकेशन देखी जाएगी आपका गैप देखा जाएगा आपकी गैप जस्टिकेशन होनी चीए मेजर फोर सब्जेक्स में आपके नंबर अच्छे होने चीए इसके करने के बाद आल ओर वर्ल्ड में आप कहां पे किस कंपनी में और किस जोब पर आप जा सकते हैं और उसमें आपको कम से कम अबस्टी को जगना चीए कि आप वह सैटलना हो क्योंकि एस अस्टेलिया में स्स्विय फे सिंप्लिफाइड स्टूड विजा फ्रेमवर्ग और उ इस के लाबा जो कॉमरश बाला बच्चा है वह बि्स कर सकता है उसकी स्पेशिलाइशन केले जा सकता है जो आट्स वाले बच्यांटींड एक तो वह जो चुछ की पढ़ ए ऊसकता है आपका होटल मेंजमेंट है, टैवल तूजम है, जए बिसनस्य मेंट कर सकते हैं, या और जो पास कोई सब्जेक्स, जैसे आपके पास पॉलिडिगल साइंस है, तो क्रिमिन जैसे कोर्स के लिए भी जा सकते हो, हमें जो मेजर सब्जेक्स हैं वो पकड़ के आगे फ़र्ड़ कोर्स देना होता है इसी तरीके से जो बच्चे बैचलर्स है जिस फिल्ड में बैचलर्स है उसी फिल्ड में आगे पीजी ग्रिजुट सर्ट एडिया मास्टर कर सकते हैं सर जांदे जांदे एक वर फिर जड़े सेमिनार जब प्लीज आनाउंस कर दो तांके बच्चे उना तो लाब उठा सकना जी मैं देखे हम आरे आपके सहर में इंटरनेशनल एजुकेशन एक्सपो लेके तो जिसमें कैनेडा ऑस्टेलिया न्युजलेंड युके युएसे मिलेगा मैं खुद अवेलेबल होंगा बेरी डैडिकेट टीम होगी साथ साथ में जो बच्चे आयल्स पीटीए सेल्पिप करना चाहते हैं तो वह भी वहाँ पे सर्टिफाइड टेनर से मिल सकते हैं और नाइन बैट प्रफेक्ट रुपेशन के टिप्स और स्ट्रेजिज ले सकते हैं 14 तरीकों हमारे जी शोनी पत एंड कैतल सोनी पत मैं सागर रेस्टरेंट सुबास्ytic और कैतल होटल गोल्डिन पंदर तारीको हिसार सरसा, हिसार में डबल स्पून रेस्टिञेंट और și समयं ह מאוד लाइसी तारीक से मूऊ करें इससे इस इस पड्रोम फोटल है स्केलिवा एठार्टारी को जलंदर द माया होटल एंंडी है इस 20 तारीको बटिंडा जिसमें होटल कृष्णा कॉंटिनेंटल है 21 तारीको हमारे जी मोगा एंड बर्नाला में होटल मिडवे डिलाइट एंड ट्रीट 22 तारीको पतियाला आरें जी होटल महन कॉंटिनेंटल 24 तारीको जी चंडिगड आरें है होटल अरोमा सेक्टर 22 सी चंडिगड में 26 तारीको जी आम आरें जी डैली जो कि अपना दरोयल प्लाजा है जो कि कनाट पेस में है ठाइस तारीको देहरादून होटल सैफरोन लीफ और एक जुलाई को जम्मुहजी होटल विवेक छे जुलाई को श्री गंगानगर है होटल प्राइम प्रेजडेंसी और तेरा तारीको जी रुद्रपूर्ड होटल रुद्रा कॉंटिनेंटल तो दोस्तों आप फ्रेज स्टूडेंट्स हैं विदेश जाना चाहते हैं पहले बोल पे सिक्ष आते हैं मिन पहले ही ट्रम में आप अपना वीजा लेना चाहते हैं आप आईस या पीटी करना चाहते हैं आपके डाउट्स हैं कि कौन सा कोलेज कौन सा कोर्स कौन सी कंट्री कुछ नहीं हो सकता या फिर आपका उफर लेटर लटका हुआ है तो जो भी समस्या है सारी वेस्ट नोसीज को दे दो मैं कुद आपके साथ वहां पर होंगा वैठा हुगा मैं आपके केस को कुद असेश करूंगा और जो भी मैक्शिमम पोसिबिल्टी जोगी वो आपको बता अपनी हर तरह दी फायल नू साथ डे स्टडी एक्सपर्ट देनाल डेसकस कर सको इस देनाल ही मेंनों ते पर दीप जीनू जय जादत तनवाद सश्चिकाल जी हलो मैं ये से से बोल रही हूं आका वीजा आ गया है वीजा ओल डाउं क्यों में काका तू कोई वीजा अपलाई कीता है जी अपने कोलो पर इंगाने ये वीजा रिजेक्ट हो जान दा फेर नहीं डड़ी सारा लोस एसस वालाई ने अपने आभी चलना से ये तो सारे पिंड़नों दसना चाहिए पिंड़नों नहीं पुरे बंजाब दसना चाहिए पाद ये फेर रहा उन्हें फोन चको करो ते ये सस्ग्नूबल दे चैनला समी नार्दा हिस्सा बना